लो गाइस टेक टेल्स चैनल में आप सभी का स्वावत है दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने हो लाओ आपके विंडोज पीसी में विंडोज 10 हो या विंडोज 11 हो तो वहां पर आपके फोटू में से इमेजस में से जो आपके जो भी परसनल इंफॉर्मिशन रहते हैं वह आपको जो है रिमूफ करना है इसको डिलीट करना है तो इसको कैसे करते हैं इस वीडियो में हम यह सीखने वाले है तो इसके लिए मैं आपको बहुत इज़ी और बहुत सिंपल मेथड बताने वाला तो आपको क्या करना है दोस्तों simply आप अपने फोटू पे आपको रैट क्लिक करना है image file पे इस तरीके से राइट क्लिक करने के बाद इसकी जो properties रहती है वो आपको open कर लेना है properties में आपको जाना है details वाले टाप में इस तरीके से अब यहां पर आपको जो है एक link मिलेगी remove properties and personal information वो link पर आपको जो है click कर लेना है simply इस तरीवे से ठीक है अब यहाँ पर आपको जो है दो option मिलेंगे create a copy with all possible properties remove और remove the following program from the file तो आपको जो option सही लग रहा है आपके लिए तो आपको यहाँ पर select कर लेना है जैसे कि मैं सारे information remove करना चाहरा हूँ कुझे copy वागिर आप कुछ नहीं चाहिए तो मैं यह second option select करूँगा और नीची के side भी यहाँ पर आपको इसके कुछ detail में information मिल जाएंगे आप यहाँ पर screen पर देख सकते हैं ठीक है उसके बाद select all पर अगर आप क्लिक करना चाहरें तो सारे option select हो जाएंगे उसके बाद ok पर click कीज़े ठीक है और फिर से एक मरतबा ok पर click कीज़े और अब इसके जो information है आप चेक कर सकते हैं वो remove हो गई है तो फिर स इस पर right click करके उसके properties में जाएं और इसका जो है information आप चेक कर सकते हैं वो सारा data personal information जो भी आपका image में रहता है वो remove हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप easily without using any software उसको remove कर सकते हैं उम्मीद करता आपका हमारे वीडियो पसंद आ गया हो अगर आ गया हो तो लाइक शेयर कीज़े और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीज़े मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थांक्यू वेरी मच